ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचू ग्यानेंद्रियों और पांचू करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नौदुर्गा को लेकर धार्मिक और आध्यात्मिक महत्व तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महत्वपूर्ण स्थान है, विशेश महत्व है। नौदुर्गा के नौरूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। आउवेद की भाशा में मनुष्ट की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती है। आईवेद में इन आउशदियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। जिस सम्मंधित बीमारी से व्यक्ति पीडित हो, उसे इन नो दुरगा में उन्ही देवियों की विशेस पूजा करनी चाहिए. संपूर्ण विश्वी देवियों के स्वरूप है। आउशदियों से लेकर प्रिकति के भी देवियों के स्वरूप माने जा सकते हैं। जिन लोगों को जो बीमारियां हैं वो उसी हिसाब से पूजा अनुष्ठान करेंगे। तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब फल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। देवी मा का पंचम स्वरूप यानि इसकंद माता अर्थाद अलसी। नवदरुगा का पांचवा स्वरूप इसकंद माता है। जिनें पार्वती एवं उम भी कहते हैं, ये आउशदी के रूप में अलसी में विद्धमान है, ये वाद, पित, कफ, रोगों की नाशक आउशदी है, अलसी को हम फ्लैक्स सीट्स भी कहते हैं, अलसी एक ऐसा खादे पदार्थ है, जिसका सेवन जिस रूप में किया जाए, फायदे मन्द ही होता है, अल अलसी में कई ऐसे पोशक कत्तो होते हैं, जो मानो शरीर के लिए स्वास्थ वर्धक हैं, अलसी, ओमेगा 3, फैटी एसिड, बिटामिन B1, प्रोटीन, फाइबर, मेगनेशियम, मेगनीज, फासफोरस, सेलेनियम, आईरन इत्यादी का एक बढ़िया श्रूत है, भरपूर मा मात्रा में ओमेगा 3, फैटी एसिड मौजूद होने से, अलसी हमारे शरीर के इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, और हमारे शरीर को कई बीमारियों से बचाता है, खाली पेट अलसी खाने से पेट साफ होता है, और पाचन क्रिया मजबूत होती है, अलसी में हाई जो वजन कम करने के लिए काफी फायदेमन माना जाता है, प्रचूर मात्रा में फाइवर का सेवन करने से तोचा पर नमी और सुंदरता बरकरहर रहती है, अलसी के बीच का नियमित रूप से सेवन करने पर खराब कोलिस्टराल कम होते हैं, अलसी में मौजूद फाइवर घ जाती है, और इनसान में अत्यदिक भूख मिटाती है, जिसके कारण इसमें वजन को कम करने की शम्ता आती है, यदि नियमित रूप से इसका सेवन किया जाए, तो ये फाइवर पेट को भर देती है, और मस्तिष्ट तक ये संदेश भेज देती है, कि अब खाने की जरूरत खत्म हो चकी है, इसलिए अब खाना रोग दिया जाए, चूंकि अलसी के पौधे में ओमेगा थ्री पाया जाता है, जिससे ये हार्ट पीट को सामान ने रखने में मदद करता है, इससे हिर्दे की धमनियों में जमा कोलिस्टाल घटने लगता है, और ब्लट सर्कुलेशन बेहतर होता है, जिसकी वज़ा से हार्ट टेक की संभावना बहुत कम हो जाती है, फाइबर युक्त होने की वज़े से अलसी पाचन तंत्र के लिए भी चमतकारी सावित होता है, इसके सेवन से पेट संबधी बीमारियां जैसे डाइरिया, कब्स, सूजन में राहत मिलती है अलसी के बीच को नाश्टे में खाने की भी सला दी जाती है, अलसी में भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, फाइबर होता है, अलसी में मौझूद फाइबर पाचन क्रिया को संयमित भी रखती है, अलसी का प्रियोग कर कैंसर से भी बचाओ किया जा सकता है, अलसी के त पहलाने वाली कोचिकाओं को बढ़ने से रोबता है। आज के बदलते परवेश में हर दूसरे इंसान को डाइबिटीस की समस्या होती है। ऐसे में अलसी का उपयोग शरीर में बढ़े हुए शुगर लेविल को चमतकारिक रूप से दुरुस्त करता है। अलसी के पौधे में पाए जाने वाला लिगनन शरीर में बलट शुगर लेवल को नियंतरित करता है। एक चमच अलसी का एक महीने तक नियमित रूप से सेवन करने से रक्ट में शुगर की मातरा कम होती है। कोलेस्टरॉल घट जाता है। बदलते मोसम की वज़ज़ से अकसर लोगों में सरदी जुकाम की समस्या हो जाती है। अगर जुकाम ज्धा हो चाए तो कफ बन जाता है। कफ की वज़े से काफी परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है। चुकि अलसी की तासीर गर्म होती है। इसलिए ये कफ को पिगलाने में मददगार होती है। इसके सेवन से गले और श्वास नली में जमा हुआ कफ पिगल कर बाहर आ जाता है। अलसी का पौधा बिटामिन B से भरपूर होता है। ये बिटामिन तुचा के लिए काफी अच्छा होता है। इससे तुचा का रुखा पंदूर होता है और तुचा में जमा काती है। साथ ही ओमेगा 3 के वज़ा से चेहरे के दाग धब्बे भी सही हो जाते हैं। तुचा के अलावा अलसी, नाखून और आखों को भी फायदा पहुचाता है। विटामिन और ओमेगा 3 का फायदा तुचा के साथ साथ बालों को भी होता है। इससे ज़डते हुए बालों और गंजेपन को रोकने में मदद मिलती है। नियमित रूप से अलसी का तेल लगाने से बाल स्वस्थ होते हैं और जणे मस्बूत होती है। हजार गुणों वाली अलसी आखों के लिए भी फायदा मन्द है। जिन लोगों की आखों में सूखे पन के शिकायत होती है। उन्हें अलसी के तेल का प्रियोग खाने में करना चाहिए। इससे आखों में काफी फायदा पहुंसता है। अगली कड़ी में देवी मा के छठवे स्वरूप मा कात्याइनी की चर्चा होगी। और बताएंगे आपको मा कात्याइनी के आउशधिय महत्तु के बारे में। यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो आपसे अनुरूद है कि अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी मा की किर्पा आप पर सदयों बनी रहे। जै मादूर के।